दोस्तों, अगर आप अपना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए और इन्वेस्टमेंट्स के साथ साथ अगर आप टैक्स सेविंग्स के डिफरेंट ऑप्शन सर्च कर रहे हैं और अगर आपको ये काम थोड़ा सा डिफिकल्ट या फिर कंफ्यूजिंग लग रहा है तो आज की वीडियो आपका काम यहाँ पर थोड़ा सा आसान बनाने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एट डिफरेंट इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस की, जहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट्स के साथ साथ टैक्स सेविंग्स भी कर सकते हैं। और इवन कुछ ऑप्शंस ऐसे भी हैं जहाँ पर आप कंप्लीटली टैक्स फ्री इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं, यानी कि जो भी रिटर्न्स आपको मिलेंगे उन रिटर्न्स पे भी आपको एक भी रुपए का टैक्स पे नहीं करना होगा। तो कौन-कौन से हैं ये इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस और किस ऑप्शन में आपको कितना इंटरेस्ट मिलता है, आइए जल्दी से देख लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजन और आप देख रहे हैं योर Everyday Guide. तो इससे पहले कि हम और दूसरे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस को देखें, मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पर ईपीएफ यानी कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड को कवर नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप ऑलरेडी सैलरीड हैं, अगर आप एक एम्प्लॉय हैं, तो आपकी सैलरी से आपका पीएफ ऑलरेडी डिडक्ट हो ही रहा होगा। और ये जो पीएफ डिडक्ट होता है ये होता है टेन परसेंट या फिर twelve percent of your basic salary plus dearness allowance, जो कि आपको आपके रिटायरमेंट के टाइम पे वापस मिल ही जाएगा, या फिर अगर आप जब भी जॉब छोड़ते हैं तो जॉब छोड़ने के बाद आप अपने पीएफ को रिडीम करवा सकते हैं। ईपीएफ के अंदर जैसे कि आप जानते ही हैं कि यहाँ पर एम्प्लॉय प्लस एम्प्लॉयर दोनों के कंट्रीब्यूशन होते हैं, तो जो भी एम्प्लॉयज़ कंट्रीब्यूशन होता है उस एम्प्लॉयज़ कंट्रीब्यूशन का आपको 80C में टैक्स बेनिफिट तो मिलता ही है। तो ईपीएफ के अलावा कौन-कौन से डिफरेंट ऑप्शंस हैं, आइए उन्हें देख लेते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन हमारे पास आ जाता है Tax Saving FD का। तो Tax Saving FD एक सूटेबल इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है उन लोगों के लिए जो कि गारंटीड रिटर्न्स चाहते हैं at a very low risk. अब आप भी सोच रहे होंगे कि यार ये लो रिस्क क्या चीज़ है, एफडी में किस बात का रिस्क। तो मैं आपको बता दूं कि एफडी में जो भी आप अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं उस पैसे पे भी रिस्क होता है, यानी कि जितना भी पैसा आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उस पैसे का सिर्फ फाइव लाख रुपीस तक का अमाउंट ही आरबीआई इंश्योर्ड करके रखता है। यानी कि इफ इन एनी केस अगर कल को बैंक डिफॉल्ट करता है तो आपका up to five lakh rupees तक का अमाउंट जो है वो बिल्कुल सेफ है, वो आपको वापस मिल जाएगा। लेकिन पांच लाख रुपए के ऊपर का जो भी अमाउंट है उस अमाउंट पे फिर भी रिस्क रहता है। तो Tax Saving FD की अगर हम बात करते हैं तो Tax Saving FD का जो मिनिमम Lockin period है वो है पांच साल का, यानी कि आप पाँच साल से पहले अपना पैसा यहाँ से विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। Tax Saving FD में पैसा इन्वेस्ट करने के लिए आप किसी भी पब्लिक या प्राइवेट बैंक के थ्रू अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर आप पोस्ट ऑफिस से भी अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर मैं टैक्स सेविंग्स की बात करता हूं तो आप 80C में अप टू 1.5 लाख रुपीस तक की टैक्स सेविंग्स कर सकते हैं। लॉक इन की बात हमने कर ही ली है जो कि पाँच साल का होता है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स आप कर सकते हैं हंड्रेड रुपीज से, लेकिन ये बैंक टू बैंक डिपेंड करता है। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट्स आप कितनी भी कर सकते हैं, पाँच लाख, दस लाख, बीस लाख, लेकिन आपको जो टैक्स रिबेट मिलता है वो सिर्फ 1.5 लाख रुपीस तक के अमाउंट पे ही मिलता है। तो जब भी बात एफडी की आती है तो एफडी के साथ बात आती है टीडीएस की, यानी कि टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। तो आपको एफडी में जो भी इंटरेस्ट मिलता है अगर वो इंटरेस्ट फोर्टी थाउजेंड रुपीज से ऊपर का होता है तो आपको यहाँ पर टेन परसेंट टीडीएस पे करना होगा, जो कि बैंक ऑटोमेटिकली आपको मिलने वाले इंटरेस्ट में से पहले ही डिडक्ट कर लेगा। सीनियर सिटीजन के लिए ये अमाउंट चालीस हजार की जगह पचास हजार रुपये होता है। Interest rate bank to bank differ करता है, यहाँ पर आपको five point seven five percent से लेके एट पॉइंट सिक्स परसेंट तक का इंटरेस्ट मिल सकता है। फाइनली अगर हम टैक्स की बात करते हैं तो जो भी आपको रिटर्न्स मिलते हैं, यानी कि जो भी आपको इंटरेस्ट मिलता है उस इंटरेस्ट पे आपको टैक्स पे करना होगा according to your tax slab. अगर आप 20 परसेंट टैक्स स्लैब में आते हैं तो आपको 20 परसेंट टैक्स पे करना होगा, 30 परसेंट टैक्स स्लैब में अगर आप आते हैं तो यहाँ पर आपको 30 परसेंट टैक्स पे करना होगा। सेकंड ऑप्शन हमारे पास आता है PPF यानी कि Public Provident Fund का। नाम तो आपने सुना ही होगा PPF, जो कि एक बहुत ही पॉपुलर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है क्योंकि यहाँ पर आपको बेनिफिट्स काफ़ी अच्छे मिलते हैं। PPF अकाउंट आप किसी भी बैंक या फिर पोस्ट ऑफिस से जाके ओपन करवा सकते हैं। कुछ बैंक्स जैसे कि ICICI bank, HDFC bank, Axis bank, SBI, ये सभी बैंक्स आपको ऑप्शन देते हैं कि आप PPF अकाउंट ऑनलाइन ओपन करवा सकते हैं बिना बैंक को विजिट किए। Lockin period की अगर मैं बात करता हूं तो ये मुझे इसका थोड़ा सा ड्रॉबैक लगता है क्योंकि PPF का Lockin period होता है पंद्रह साल का, यानी कि आप पंद्रह साल से पहले अपना पैसा कंप्लीटली विड्रॉ नहीं करवा सकते। हाउएवर फिफ्थ फाइनेंशियल ईयर के कंप्लीशन के बाद यानी कि सिक्स्थ फाइनेंशियल ईयर में आप अपना पैसा पार्शली विड्रॉ करवा सकते हैं। और तो और आप तीसरे साल में अपने PPF अकाउंट के अगेंस्ट लोन भी ले सकते हैं। अगर आप PPF के बारे में और भी डिटेल्स जानना चाहते हैं कि PPF में कब आपको पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, मंथली करना चाहिए या फिर ईयरली करना चाहिए, तो इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, ये वीडियो जाके आप चेक कर सकते हैं। टैक्स सेविंग्स की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर भी आप 80C के अंदर अप टू 1.5 लाख रुपीज़ तक का रिबेट ले सकते हैं। PPF का जो करंट Interest Rate चल रहा है ये चल रहा है 7.1% का, जो कि क्वार्टरली रिवाइज होता रहता है। Lockin period की हमने बात कर ही ली है जो कि है 15 इयर्स का। मिनिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये हर साल करनी होगी और जो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट है एक इंडिविजुअल इन्वेस्टर यहाँ पर अप टू 1.5 लाख रुपीस तक ही इन्वेस्ट कर सकता है। टैक्स की अगर हम बात करते हैं तो PPF को रखा गया है एग्जेम्प्ट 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 कैटेगरी के अंदर, यानी कि आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है जब आप अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तब भी आपको टैक्स पे नहीं करना, जो भी आपको इंटरेस्ट मिलता है उस पर भी आपको टैक्स पे नहीं करना, और फाइनली जब आप अपना पैसा रिडीम करते हैं मैच्योरिटी के टाइम पे भी आपको यहाँ पर एक भी रुपए का टैक्स पे नहीं करना। शायद इसीलिए PPF एक पॉपुलर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन बना हुआ है लोगों के बीच में। थर्ड ऑप्शन हमारे पास आया है ULIP यानी कि यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान। ये एक बहुत ही आसान सी इन्वेस्टमेंट है। आसान मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हर एक बैंक एम्प्लॉय या फिर बैंक मैनेजर अपने कस्टमर को एक ULIP प्लान चिपका ही देते हैं। वैसे मैं पर्सनली ULIP प्लान में इन्वेस्ट करने के लिए लोगों को सजेस्ट नहीं करता हूं। मैंने खुद भी कभी ULIP प्लान के अंदर इन्वेस्ट नहीं किया है और ना ही मैं करूंगा, क्योंकि ULIP प्लान्स के अंदर जो आपको रिटर्न्स मिलते हैं वो रिटर्न्स उतने इफेक्टिव नहीं मिलते जितने कि आपको मिलने चाहिए। तो बाकी की चीज़ों को बाद में देखेंगे, अभी के लिए हम ये देख लेते हैं कि ULIP प्लान एक्चुअली में होते क्या हैं। तो ULIP में आपको मिलता है life insurance cover plus investment plan एक सिंगल स्कीम के थ्रू। इसको आप एक ऐसी म्यूचुअल फंड स्कीम समझ सकते हैं जो कि आपको इंश्योरेंस कवर भी देती है, लेकिन आपसे चार्जेस दोनों के लेती है, Mutual Funds के चार्जेस भी लेगी और आपके इंश्योरेंस कवर के चार्जेस भी लेगी। ULIP प्लान्स में जनरली जो इंश्योरेंस कवर आपको मिलता है वो मिलता है टेन टाइम्स ऑफ जो भी आपका एनुअल प्रीमियम है। अगर आपका एनुअल प्रीमियम है दो लाख रुपए तो यहाँ पर आपको बीस लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवर मिलता है। उसके साथ साथ जो आपका पैसा इन्वेस्टेड रहता है वो इक्विटी प्लस डेट इन्वेस्टमेंट्स में रहता है, यानी कि यहाँ पर जो मार्केट का रिस्क है वो रिस्क भी बना रहता है। ULIP प्लान में जो भी प्रीमियम आप पे करते हैं उस प्रीमियम पे आप अप टू लाख रुपीस तक का 80C के अंदर रिबेट ले सकते हैं। ULIPs का जनरली जो Lockin period होता है ये होता है पाँच साल का, यानी कि आप पाँच साल से पहले अपना पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते। Interest rate यहाँ पर फिक्स नहीं होता क्योंकि आपको जो पैसा होता है वो कंप्लीटली स्टॉक मार्केट लिंक्ड होता है, तो स्टॉक मार्केट जैसा परफॉर्म करेगी आपको उसी हिसाब से रिटर्न्स मिलेंगे। मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स की अगर हम बात करते हैं तो जनरली पच्चीस सौ रुपये पर ईयर के मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर होती हैं, बट ये प्लान टू प्लान वेरी करती हैं। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर आप कितनी भी कर सकते हैं, उसमें बैंक आपको कभी मना नहीं करेगा। अगर हम Taxes की बात करते हैं तो फाइनली आपको जो भी रिटर्न्स मिलते हैं वो रिटर्न्स कंप्लीटली टैक्स फ्री होते हैं, यहाँ पर आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना होता। ULIPs का जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक मुझे लगता है वो ये है कि इनके जो एक्सपेंसेस होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं। अगर आप जनरली Mutual Funds के एक्सपेंसेस देखेंगे तो उनके एक्सपेंसेस ज़्यादा से ज़्यादा वन परसेंट या वन पॉइंट फाइव परसेंट ही होते हैं, लेकिन ULIPs के अंदर ये जो एक्सपेंसेस होते हैं ये तीन परसेंट, चार परसेंट या उससे ज़्यादा के एक्सपेंसेस भी जा सकते हैं। तो इन दी एंड जो आपको रिटर्न्स मिलते हैं वो रिटर्न्स आपके कम हो जाते हैं। तो आप किसी ULIP के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करें, उससे बेटर है कि आप इंडिविजुअली किसी म्यूचुअल फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट करें और साथ साथ आप एक टर्म इंश्योरेंस लेकर रख सकते हैं। इससे आपको भी ज़्यादा फायदा मिलेगा और आपकी फैमिली को भी ज़्यादा फायदा मिलेगा। चौथा ऑप्शन हमारे पास आ जाता है ELSS यानी कि इक्विटी लिंक सेविंग स्कीम्स। तो ELSS mutual fund की एक कैटेगरी है जहां पर आप टैक्स सेविंग्स कर सकते हैं और इस कैटेगरी को एक्चुअली में मल्टी कैप कैटेगरी के अंदर रखा गया है। बस फर्क यहाँ पर यह है कि ELSS के अंदर एक Lockin period होता है जो कि होता है थ्री इयर्स का, यानी कि आप तीन साल से पहले किसी भी केस में कैसे भी अपना पैसा बाहर नहीं निकाल सकते, आपको थ्री इयर्स का लॉक इन यहाँ पर कंप्लीट करना ही होगा। और जो ELSS का Lockin period होता है ये नॉर्मली दूसरे Lockin period से थोड़ा सा डिफरेंट होता है। इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है कि थ्री इयर्स का Lockin period एक्चुअली में ELSS के अंदर क्या मीन करता है। तो ELSS mutual fund के Lockin period को समझने के लिए आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। और वैसे जो ELSS का Lockin period है ये एक्चुअली Tax Saving स्कीम में इंडिया के अंदर सबसे कम Lockin period माना जाता है, जो कि सिर्फ थ्री इयर्स का है। जनरली जो दूसरी Tax Saving schemes होती हैं उनका जो Lockin period होता है वो मिनिमम फाइव ईयर्स का ही देखा गया है। ELSS mutual fund के अंदर आप ईयरली जो भी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं उस फाइनेंशियल ईयर में आप up to one point five lakh rupees 80C के अंदर टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। अगर हम इंटरेस्ट की बात करते हैं तो ELSS mutual fund का कोई भी फिक्स इंटरेस्ट या फिर रिटर्न्स नहीं है, क्योंकि ये कंप्लीटली स्टॉक मार्केट की परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है। Lockin period जैसे कि मैं आपको बता ही चुका हूँ वो होता है थ्री इयर्स का। मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स की अगर हम बात करते हैं तो जनरली आप हंड्रेड रुपीज़ से मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं, बट ये different plan to plan depend करता है। हो सकता है किसी में फाइव हंड्रेड हो, हो सकता है किसी में वन थाउजेंड रुपीज़ की हो। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट्स पे कोई भी कैपिंग नहीं है, आप यहाँ पर कितना भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, बस आपको जो बेनिफिट मिलेगा वो डेढ़ लाख रुपए तक पे ही मिलेगा। Taxes की अगर हम बात करते हैं तो म्यूचुअल फंड पे Taxes क्योंकि दो तरह के होते हैं, STCG यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और LTCG यानी कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। अब क्योंकि ELSS mutual fund का Lockin period तीन साल का होता है तो यहाँ पर आपके जो Taxes लगते हैं वो लगते हैं LTCG टैक्स, जो कि लगते हैं ten percent on the capital gain above one lakh rupees. यानी कि अगर आपको रिटर्न्स मिले हैं डेढ़ लाख रुपए के, तो डेढ़ लाख रुपए में से एक लाख रुपए माइनस करने के बाद जो पचास हज़ार रुपये बचते हैं, आपको टेन परसेंट टैक्स उन पचास हज़ार रुपये पे पे करना है, यानी कि आपको यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये का टैक्स पे करना होगा। अगला इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हमारे पास आता है NPS यानी कि नेशनल पेंशन स्कीम। NPS की जो स्कीम है ये ओपन है for all citizens of India, यानी कि NPS के अंदर कोई भी अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर सकता है। NPS के अंदर जो भी पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं ये इक्विटी प्लस डेट इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर इन्वेस्ट होता है, यानी कि रिटायरमेंट के टाइम पे आपको जो भी पेंशन मिलती है या फिर जितना भी पैसा आप विड्रॉ करते हैं ये अमाउंट डिपेंड करता है टोटली मार्केट की परफॉर्मेंस के हिसाब से। NPS के अंदर जितना भी पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं ये लॉक्ड इन रहता है till the age of sixty, जिसको आप एक्सटेंड करा के एज सेवेंटी भी करवा सकते हैं। हाँ, लेकिन आप NPS के अंदर अप टू 25% तक के पार्शियल विड्रॉल करवा सकते हैं जब भी आपने अपना NPS अकाउंट ओपन करवाया था उस अकाउंट के ओपनिंग के तीन साल के बाद। ये पैसा आप किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, अगर आपको घर खरीदना है या फिर चिल्ड्रन एजुकेशन के लिए या फिर सीरियस इलनेस के लिए आप ये पैसा विड्रॉ करवा सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर आपको वन थाउजेंड रुपीज़ की करनी होती है और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट्स पे कोई भी कैपिंग नहीं है, आप जितनी मर्जी इन्वेस्टमेंट्स NPS के अंदर कर सकते हैं। लेकिन हाँ, आपको जो टैक्स बेनिफिट मिलता है वो 80C के अंदर अप टू 1.5 लाख रुपीस तक का मिलता है। ऑन टॉप ऑफ इट यहाँ पर आप एडिशनल टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीस का अंडर 80CCD1B। तो NPS का जो खास बेनिफिट है वो यही है कि आप यहाँ पर एडिशनल फिफ्टी थाउजेंड रुपीस पर भी टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। Taxes की अगर हम बात करते हैं तो NPS के अंदर आपको जो भी पैसा इन्वेस्टेड है उस पैसे का आप सिक्सटी परसेंट तक का अमाउंट ही विड्रॉ करवा सकते हैं at the time of retirement. तो ये जो सिक्सटी परसेंट अमाउंट आपने विड्रॉ किया है ये कंप्लीटली टैक्स फ्री है, आपको इस पे कोई भी टैक्स पे नहीं करना होता। हाँ, लेकिन जो बाकी बचा हुआ फोर्टी परसेंट अमाउंट है उस फोर्टी परसेंट अमाउंट से आपको कोई एनुइटी प्लान लेना होगा जहां से आपकी पेंशन आएगी, और जो भी पैसा आपको पेंशन के रूप में मिलेगा उस पैसे पे आपको टैक्स पे करना होगा according to your tax slab. Sixth option हमारे पास आ जाता है SSY यानी कि Sukanya Samriddhi Yojna का। Sukanya Samriddhi Yojna एक गवर्नमेंट बैक सेविंग स्कीम है जो कि गर्ल चाइल्ड के बेनिफिट के लिए बनाई गई है अंडर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान। ये स्कीम आप अपनी 10 साल से कम उम्र की गर्ल चाइल्ड के लिए ले सकते हैं। इस स्कीम के अंदर पेरेंट्स या फिर legal guardians up to two accounts open करवा सकते हैं for girl child. Third account आप उसी केस में ओपन करवा सकते हैं अगर फर्स्ट बर्थ के टाइम पे या फिर सेकंड बर्थ के टाइम पे ट्विन गर्ल्स बॉर्न हुई हैं। Sukanya Samriddhi Yojna का जो Lockin period होता है ये होता है 21 साल का जब से आपने अपना अकाउंट ओपन करवाया था। हाँ, लेकिन आप अपना पैसा कंप्लीटली विड्रॉ करवा सकते हैं at the time of girl child marriage after 18 years. और इवन अगर मैरिज का केस ना भी हो तब भी आप 50% तक का पार्शियल विड्रॉ ले सकते हैं जब भी आपकी गर्ल चाइल्ड की एज 18 ईयर्स को क्रॉस करती है। Interest rate की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 8% का Interest Rate मिलता है। टेन्योर या फिर लॉक इन की हम बात कर ही चुके हैं जो कि होता है 21 साल का, प्लस आप पार्शियल विड्रॉल्स या फिर 18 ईयर्स के बाद मैरिज के लिए अपना पैसा विड्रॉ करवा सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो उसकी रखी गई है वो रखी गई है rupees two fifty per annum की। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट्स पे यहाँ पर कैपिंग दी गई है वन 1.5 लाख की डेढ़ लाख रुपए तक का अमाउंट आप ईयरली इन्वेस्ट करवा सकते हैं। टैक्स सेविंग की अगर हम बात करते हैं तो जो भी पैसा आप SSY स्कीम के अंदर डालते हैं उस पैसे पे आप अप टू 1.5 लाख रुपीज़ तक के अमाउंट पे 80C के अंदर टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। फाइनली अगर हम Taxes की बात करते हैं तो मेच्योरिटी के टाइम पे आपको यहाँ पर कोई भी टैक्स पे नहीं करना होता। सेवेंथ ऑप्शन हमारे पास आया जाता है NSC यानी कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट का। नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट आप किसी भी पोस्ट ऑफिस से जाके परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर जो इसका इंटरेस्ट रेट है वो है 7.7% का। NSC के अंदर भी आप यहाँ पर 1.5 लाख रुपीस तक का टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं अंडर 80C। अगर हम टेन्योर या फिर लॉक इन की बात करते हैं तो वो है फाइव ईयर्स का। मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर आपको करनी होती है वन थाउजेंड रुपीज़ की और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट्स पे कोई भी कैपिंग नहीं है। और फाइनली अगर हम Taxes की बात करते हैं तो मेच्योरिटी के टाइम पे यहाँ पर आपको कुछ भी Taxes पे नहीं करने होते। एक एडिशनल स्कीम जो कि मैं इस वीडियो में इंक्लूड कर रहा हूँ वो है KVP यानी कि Kisan Vikas Patra, क्योंकि इस स्कीम के ऊपर कुछ क्वेरीज मुझे अपनी वीडियोस में देखने को मिली थी, इसलिए मैं इस वाली स्कीम को अपनी वीडियो में इंक्लूड कर रहा हूँ। हो सकता है आपके लिए हेल्पफुल हो, हो सकता है आपके लिए हेल्पफुल ना भी हो। इस पॉइंट को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Kisan Vikas Patra के अंदर आप 80C के अंदर कुछ भी टैक्स बेनिफिट नहीं ले सकते। Kisan Vikas Patra government back saving scheme है जिसको आप किसी भी पोस्ट ऑफिस से जाके परचेज कर सकते हैं। KVP सर्टिफिकेट को सिंगल अकाउंट होल्डर या फिर जॉइंट अकाउंट होल्डर इसको परचेज किया जा सकता है या फिर ऑन बिहाफ ऑफ माइनर भी आप इसको परचेज कर सकते हैं। KVP में आपको इंटरेस्ट रेट मिलता है 7.5% का। टेन्योर या फिर मेच्योरिटी इसकी होती है 115 महीने के बाद या फिर आप 2.5 ईयर्स के बाद यहाँ से अपना पैसा विड्रॉ करवा सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर आपको करनी होती है वन थाउजेंड रुपीज़ की और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट्स आप यहाँ पर कितनी भी कर सकते हैं। टैक्स बेनिफिट की अगर हम बात करते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आप 80C के अंदर टैक्स बेनिफिट नहीं ले सकते। और फाइनली जो आपको Taxes यहाँ पर पे करने होते हैं इंटरेस्ट अमाउंट पे, वो आपको एज पर टैक्स स्लैब्स पे करने होते हैं। तो दोस्तों ये थी वो डिफरेंट इन्वेस्टमेंट स्कीम्स जहाँ पर आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, साथ साथ टैक्स सेविंग्स भी कर सकते हैं। इन स्कीम्स के अलावा वैसे तो आपको बहुत सी डिफरेंट स्कीम्स मिल जाएंगी जिनको मैंने इस वीडियो में इंक्लूड नहीं किया है। उन स्कीम्स के अंदर भी आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स के साथ साथ टैक्स सेविंग्स कर सकते हैं। फिर चाहे वो PPF हो या फिर पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम हो, मैंने इस वीडियो के अंदर सिर्फ जो पॉपुलर सेविंग स्कीम्स हैं या फिर टैक्स सेविंग स्कीम्स हैं उन्हीं को इंक्लूड किया है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और आपको एक ही वीडियो के अंदर जो डिफरेंट स्कीम्स हैं उनके बारे में आपको यहाँ पर बेसिक नॉलेज मिल पाई होगी। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.